आज पूरा देश जहां आजादे का जस्ट मना रहा था तो वहीं तिरंगा यात्रा के दोरान दो गुटों के बीच में जम कर मारपीट और पत्थरवाजी हुई है मामला यहीं शांत नहीं हुआ इन लोगों ने गाड़ियों और दुकानों में भी तोर फोर कर डाली है यह तिरंगा यात्रा में हुआ बवाल लखनव का है जहां एक गुट देली बाग इलाके का था और दूसरा गुट बंगला बाजार इलाके का इन दोनों गुटों के बीच में तिरंगा यात्रा के दोरान विवाद हो गया इस दोरान दोनों गुटों में मार पीट के बाद एक दूसरे पर पत्थर भी फेके गए तिरंगा यात्रा के दोरान आपस में हुए विवाद में एक लड़का घायल भी हुआ है मामला आशियाना के बंगला बाजार इलाके का है जानकारी के अनुसार लगनों के किला चौकी इलाके से सुतंतरता दिवस के मौके पर तिरंगा यात्रा निकाली जा रही थी इस यात्रा में बाईक पर सवार दोनों गुटों के योकों में किसी बात को लेकर आपस में ही भीड़े गए और तोड़ फोड़ भी कि मारपीट हंगामे की जानकारी लोगों ने पुलिस अधिकारियों को दी मौके पर पुलिस फोर्स भी भेजी गई हलाकि पुलिस पहुँचते ही मोर्चा सभाल दी बताया जा रहा है कि आशियाना इलाके में वर्चस्चों को लेकर दो गुटों के बीच में पहले से ही तनाव चल रहा था और तिरंगा यात्रा में ये बवाल हो गया हलाकि तिरंगा यात्रा में बवाल पर पुलिस ने 9 लोगों पर फायार दर्ज किया है 14 आग्यात और कई लोगों को लिरासत में भी लिया है आज 15 अगस 2022 दोपहर में लगबद 2 बजे सूचना मिली कि थाना आशियाना अंतरगत बंगला बजार चौकी के पास दो गुटों के बीच पत्थरबाजी होई है सूचमता से जानकारी करने पर पता चला कि दो गुट हैं जो एक आशियाना से तेली बाग की तरफ जा रहा था और दूसरा तेली बाग से आशियाना की तरफ आ रहा था दोनों की तिरंगे यात्राया निकल रही थी और जो आशियाना वाला गुट था उसका जो हैड है सोनू रावत जो कि अभी जेल में है उनके गुट ने दूसरे गुट की उपर पत्थरबाजी की जिसमें एक लड़का रवी गायल हुआ आयू शियादव की तहरीर मिली है जिसमें 10 लोग नाम जात हैं अन्या ग्यांत लोग है उनके तहरीर की आधार पर मुकदमा आशाना थाने पर विबिन भाराओ में दर्श किया गया है जैसे 147, 148, 149, 247, 333, 454, 456 है और सेक्शन 7 CLA में मौके पर दो गाड़ियां भी डैमेज हुई थी जिनको ठाने के लिए आया गया है बाकी तीन टीम्स लगाई गई है अरेस्टिंग के लिए अगरिम के दिक अरवाई इसमें मन में लाई जा रही है